तो भाई लोग स्वागत है आप सभी का चैनल के एक और नई वीडियो में। और आज की इस वाले वीडियो में हम लोग फिर से खेलने वाले हैं fs14। तो यार आप लोग जो fs14 के वीडियोस को जो प्यार देते हो ना, एकदम अमेजिंग होता है। तो इसी के लिए मैं लेकर आया हूँ एक नई वीडियो जिसमें मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप लोग fs14 में दूध के तीन तीन कंटेनर कैसे ले सकते हो। तो ये जो ट्रिक है तीन तीन दूध के कंटेनर, इसको कैसे लेना है काफ़ी सारे बंदों को पता होगा, लेकिन काफ़ी सारे बंदों को नहीं भी पता होगा। तो यार मैं आज उनको बताने वाला हूँ। तो यार पहले तो यार दूध का जो आपको कंटेनर होता है उसको लेने के लिए कोई भी ट्रिक नहीं है, वो बस आप लोग जब गेम खेलोगे वो फ्री में मिल जाता है। आप सभी को पता होगा, आप लोग जब गायों को चारा खिलाते हो तो ऑटोमेटिकली आपका दूध का कंटेनर उधर आ जाता है दूध के प्लेस पर। एक तो आ जाता है, लेकिन बाकी के दो कैसे ले वो आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो जैसे कि आप लोग जब भी गायों को चारा खिलाते हो, अगर वो घास का चारा हो या फिर वो सूखा चारा हो, जो भी हो जो आपको खिलाते हो, तो आपको फर्टिलाइज़र मिलता है और दूध मिलता है। दूध का कंटेनर जब भी हंड्रेड परसेंट फिल हो जाता है तो आपको दूध के कंटेनर को किसी भी ट्रैक्टर के साथ, गाड़ी के साथ अटैच कर लेना है। आपको उस दूध के कंटेनर को, मतलब कि जो भी दूध का कंटेनर हंड्रेड परसेंट फिल हो चुका होगा, उसको आपको दूध के प्लेस से थोड़ा सा दूर लेकर जाकर उसको डिटैच कर देना होगा। अभी इसका फ़ायदा क्या होगा, तो यार गाय दूध देंगे लेकिन दूध कलेक्ट करने के लिए तो कंटेनर है नहीं, लेकिन चारा भी खत्म हो रहा है, तो यार दूध को कलेक्ट करने के लिए अलग सा कंटेनर उधर तैयार हो जाएगा। वैसे आपके साथ तीन कंटेनर आ जाएंगे, तीन के बाद एक भी कंटेनर नहीं आएगा। तीन उसकी मैक्सिमम लिमिट है, उसको क्रॉस वो नहीं करेगा। तो जैसे आपके पास तीन कंटेनर आ जाएंगे, और क्या चाहिए, मज़ा करो भाई। एंड इन एनी केस अगर आप लोग दूध का कंटेनर दूर लेकर जाते हो, उधर ही छोड़ देते हो, और अगर दूसरा कंटेनर इधर तैयार नहीं होता और अगर आपको दूसरा कंटेनर चाहिए, तीसरा कंटेनर भी चाहिए, तो आप लोगों को अलग वर्जन डाउनलोड करना पड़ेगा fs14 का, जिसके बारे में मैंने पहले वाले वीडियो में बता दिया था। तो अगर आपको वो वाली वीडियो देखनी है तो आप लोग इसके पहले वाली वीडियो देख लेना, या फिर मैं आपको आई बटन में उधर दे दूंगा। तो अगर आपको अनलिमिटेड मनी या फिर अनलिमिटेड ऑल अनलॉक व्हीकल्स या फिर आप लोगों को दूध के तीन तीन कंटेनर चाहिए, सब कुछ अनलिमिटेड चाहिए, तो आप लोग आई बटन में जो आपको लिंक दिख रही होगी उसके ऊपर क्लिक करके आप लोग वो पूरी वीडियो वॉच कर लेना, आपको पता चल जाएगा। बाकी यार दूध का कंटेनर आ ही जाएगा, लेकिन आप बताओ क्या आपके पास इतने ज़्यादा ट्रैक्टर, इतनी ज़्यादा गाड़ियाँ, इतने ज़्यादा औजार, टूल्स है क्या? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। बाकी यार अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आएगी तो ज़रूर से वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। एंड मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगली वाली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।